दोस्तों, आप लोग का स्वागत करते हैं फिर से अपने एक और न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो यहाँ पे एक भाई ने हमसे कमेंट करके, बहन जी हैं जिनका नाम मधु है, उन्होंने हमसे कमेंट किया है कि PNB एंड HDFC में personal loan के बारे में एक वीडियो कंपैरिजन वीडियो बना करके हमको समझा दीजिए। तो उन्होंने हमने यहाँ पे अमाउंट लिया दस लाख का personal loan पाँच सालों के लिए। तो क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा, क्या मेरी मंथली ईएमआई बनेगी, तो और क्या हम लोग को कौन से बैंक से personal loan लेना चाहिए और कौन से बैंक से नहीं लेना चाहिए, इसके बारे में कंपैरिजन वीडियो हम लोग बनाएंगे। और किसका इंटरेस्ट सबसे ज़्यादा है, किसका इंटरेस्ट सबसे कम है, तो बहुत सारी चीज़ें हम लोग कवर करेंगे आज इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक वॉच करिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Desi Details Only को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। तो पहले चलते हैं अपनी ईएमआई कैलकुलेटर पर। तो यहाँ पे हम लोग चलते हैं, यहाँ पे हम लोग पहले अपना अमाउंट डालते हैं दस लाख। यहाँ पे आप जैसे ही इस ईएमआई कैलकुलेटर की पे आएंगे तो इसकी लिंक मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जो बेस्ट ईएमआई कैलकुलेटर है। तो और यहाँ पे जैसे आप लोग आएंगे होम लोन, personal loan, आप कार लोन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप लोग को personal loan सेलेक्ट कर लेना है। और जैसे जितना आपको अमाउंट चाहिए, दस लाख का अमाउंट चाहिए, मैंने दस लाख का अमाउंट सेलेक्ट कर लिया है। तो दस लाख का हमने अमाउंट सेलेक्ट किया है। अब इंटरेस्ट रेट, तो हम लोग को पहले हम PNB का इंटरेस्ट रेट उठाते हैं कि क्या इंटरेस्ट चल रहा है PNB का। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हम PNB के personal loan मई दो हज़ार बाईस के लेटेस्ट अपडेट पे आ चुके हैं, जिसका इंटरेस्ट रेट आप लोग देख सकते हैं eight point three zero percent से लेकर के fourteen point eight five percent के रेट ऑफ इंटरेस्ट से ये लोग personal loan प्रोवाइड करना है। और इन्होंने फॉर पेंशनर के लिए अलग से रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा के रखा हुआ है nine point six five percent. तो इसको भी हम लोग रेट ऑफ इंटरेस्ट में ऐड कर लेंगे। पहले हम लोग डालते हैं eight point three zero percent. तो यहाँ पे चलते हैं ईएमआई कैलकुलेटर पर, यहाँ पे हम डालते हैं eight point three zero percent. तो यहाँ पे हमने इसको स्लाइडर की मदद से आप आगे पीछे कर सकते हो, नहीं तो कोई eight point three zero percent, three zero था कि एक क्या था देख लेते हैं। तो eight point three zero percent था, तो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे टैप कर देते हैं eight point three zero percent. तो यहाँ पे हमने थ्री जीरो परसेंट डाल लिया। अब हम लोग को पाँच साल के लिए लोन चाहिए, तो यहाँ पे हमने लोन टेन्योर जो होता है वो हमने पाँच साल पाँच साल फिलअप कर लिया है। तो यहाँ पे आगे जैसे देखेंगे ये ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाता है, ये आप लोग को मतलब कैलकुलेट नहीं करना पड़ता। इसकी मुझे ये खास बात बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है इस ईएमआई कैलकुलेटर की। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मेरा अमाउंट था दस लाख और हमने इंटरेस्ट रेट डाला है eight point three zero percent तक का, और जो टेन्योर है वो डाला है पाँच साल। तो जो हम लोग की मंथली ईएमआई निकल के आई है वो निकल के आई है बीस हज़ार चार सौ बीस रुपये। तो अब आप समझ सकते हैं कि जो पाँच सालों में टोटल इंटरेस्ट देना पड़ेगा बैंक को, PNB बैंक को, वो देना पड़ेगा दो लाख पच्चीस हजार दो सौ सोलह रुपये। दस लाख के अमाउंट पर पाँच सालों में हम लोग को कितना ब्याज देना पड़ रहा है, दो लाख पच्चीस हजार दो सौ सोलह रुपये।
अब इसके बारे में बात करी जाए टोटल पेमेंट कितनी करनी पड़ेगी प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट रेट मिला करके, तो यहाँ पर के हमको करनी पड़ेगी बारह लाख पच्चीस हजार दो सौ सोलह रुपए। दस लाख हम लोग का प्रिंसिपल अमाउंट हो गया। जैसा कि आप लोग ये सर्कल वाले ग्राफ से समझ सकते हैं थोड़ा कि इक्यासी परसेंट आप लोग का प्रिंसिपल लोन अमाउंट हो गया। जो प्रिंसिपल अमाउंट हुआ दस लाख वो आप लोग का इक्यासी परसेंट हो गया। अठारह परसेंट आप लोग का ये इंटरेस्ट रेट हो गया दो लाख पच्चीस हजार दो सौ सोलह रुपए। तो यहाँ पर आप लोग समझ सकते हैं कि PNB में जो आप लोग आपका जो इंटरेस्ट रेट होगा eight point three zero percent के रेट ऑफ इंटरेस्ट से जो मंथली ई एम आई बन रही है वो बन रही है बीस हजार चार सौ बीस रुपए और इंटरेस्ट रेट लग रहा है दो लाख पच्चीस हजार दो सौ सोलह रुपए। इसी जगह बात करते हैं कि अगर हम पेंशनर के लिए डाल देते हैं, PNB में आप देख सकते हैं पेंशनर के लिए जो इंटरेस्ट रेट चल रहा है वो nine point six five zero चल रहा है। तो ये हम अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट डालते हैं, अगर भाई रैंडम बंदा कोई भी इंसान जिसको पेंशन मिलती है वो भी अगर पर्सनल लोन लेना चाहता तो ले सकता है, वो भी हम डाल देते हैं यहाँ पे। तो जैसे हमने डाला nine point nine point five nine point five था ना, तो नाइन पॉइंट फाइव डाल देते हैं। तो यहाँ पे हमने नाइन पॉइंट फाइव डाल दिया, ये ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो गया। तो जो हम लोग की उसमें था एट पॉइंट थ्री, इसमें था नाइन पॉइंट फाइव, तो हम लोग का अमाउंट दस लाख रहा, पाँच साल के लिए लेना चाहते हैं नाइन पॉइंट फाइव परसेंट, तो हम लोग की जो मंथली ई एम आई बनेगी वो बनेगी जाकर के इक्कीस हज़ार दो रुपये। टोटल इंटरेस्ट कितना देना पड़ रहा है दो लाख साठ हज़ार एक एक सौ बारह रुपये। तो दो लाख साठ हज़ार एक सौ बारह रुपये हम लोग को टोटल इंटरेस्ट देना पड़ रहा है। यहाँ पे बात करी जाए टोटल पेमेंट की, तो मैक्सिमम हम लोग को टोटल पेमेंट हम लोग को करनी पड़ रही है बैंक को, PNB बैंक को बारह लाख साठ हज़ार एक सौ बारह रुपये। अब आप लोग देख सकते हैं कि पेंशनर में इन्होंने लोन थोड़ा अमाउंट बढ़ा, इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया है, और पब्लिक सेक्टर के लिए जो इंटरेस्ट रेट रखा वो eight point three zero percent रखा है, और पेंशनर के लिए उन्होंने इंटरेस्ट बढ़ाया है। तो इंटरेस्ट बढ़ाने में केवल एक परसेंट एक दो परसेंट का हम लोग को ब्याज ज़्यादा देना पड़ रहा है और ज़्यादा कुछ नहीं बढ़ा हुआ है कि एक हज़ार दो हज़ार का ऊपर नीचे आ चुका है। जैसे हम लोग फिर से डालते हैं एट पॉइंट थ्री, तो कुछ एट पॉइंट फाइव परसेंट डालते हैं, तो आप लोग देख सकते हैं कि बीस हज़ार मंथली ई एम आई जा रही थी और नाइन पॉइंट फाइव में हम लोग की नाइन पॉइंट में नाइन पॉइंट फाइव में हम लोग की मंथली ई एम आई जा रही है इक्कीस हज़ार रुपये। तो एक हज़ार रुपये का हम लोग को ऊपर नीचे समझ में आ रहा है। और टोटल की बात करें तीस हज़ार का हम लोग को ऊपर नीचे समझ में आ रहा है। Eight point three zero percent में हम लोग को दो लाख तीस हज़ार देना पड़ रहा था और eight point nine five percent में नाइन पॉइंट नाइन फाइव परसेंट में हम लोग को दो लाख साठ हज़ार देना पड़ रहा है। अब इसी जगह बात करते हैं कि एच डी एफ सी की, एच डी एफ सी का क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है। तो एच डी एफ सी का आप लोग रेट ऑफ इंटरेस्ट देख सकते हैं ten point five zero percent से लेकर के इक्कीस पॉइंट जीरो जीरो परसेंट। तो ये हम सबसे कम वाला उठा ले रहे हैं जो मिनिमम है ten point five zero percent, हम ये वाला उठाते हैं और इसको फिलअप कर देते हैं ten point five zero percent. तो यहाँ पे हमने ten point five zero percent पे मैंने सेलेक्ट कर लिया। तो जो हम लोग की मंथली ई एम आई निकल के आएगी वो निकल के आ रही इक्कीस हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये। और टोटल पेमेंट हम लोग को कितनी, टोटल इंटरेस्ट कितनी देना पड़ रहा है, वो देना पड़ रहा है दो लाख नवासी हज़ार छः सौ चौंतीस रुपये।
तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हम लोग का जो प्रिंसिपल अमाउंट था वो सत्तर परसेंट हो चुका है और जो टोटल इंटरेस्ट है ग्राफ वाले सर्कल से आप लोग देख सकते हैं, सर्कल वाले ग्राफ से, कि जो हम लोग का इंटरेस्ट था वो बाईस परसेंट, मतलब कि एक तिहाई आप लोग समझ सकते हैं कि आप लोग का ब्याज ब्याज लग रहा है। आप लोग को बाईस परसेंट आप लोग को लोन देना पड़ रहा है H D F C bank से। जो H D F C bank है वो प्राइवेट सेक्टर की सबसे पॉपुलर बैंक है एस बी आई, और जो आपकी PNB बैंक है वो आप लोग की गवर्नमेंट सेक्टर की अच्छी खासी बैंक है, उसका ही नाम चलता है एस बी आई के ऊपर आगे पीछे आती है। तो PNB भी ट्रस्टेड ऐप है, गवर्नमेंट के गवर्नमेंट में आती है। तो ये दोनों ऐप में आप लोग समझ सकते हैं प्राइवेट सेक्टर में अंतर क्या है और गवर्नमेंट सेक्टर गवर्नमेंट सेक्टर में अंतर क्या है। प्राइवेट प्राइवेट सेक्टर थोड़ा ज़्यादा इंटरेस्ट दे रहा है और गवर्नमेंट सेक्टर थोड़ा कम इंटरेस्ट दे रहा है। तो ये आप लोग अपने अकॉर्डिंग आप समझ सकते हैं किससे आप लोग को लोन लेना चाहिए। यहाँ पे अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और इस ई एम आई कैलकुलेटर की लिंक मैंने आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी है, तो जाकर के चेकआउट करके अपना लोन अमाउंट डाल करके देखिएगा। मैंने तो रैंडम कोई भी लोन अमाउंट सेलेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पे आप बात करते हैं कि जो हम लोग की लोन ई एम आई बन रही है वो बन रही है एच डी एफ सी में। हम लोग ने देख सकते हैं कि एच डी एफ सी का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है तो वो चल रहा है ten point five five percent. तो हम लोग ने दस लाख का अमाउंट सेलेक्ट किया, interest rate ten point five percent और पाँच सालों के लिए। तो जो इसमें हम लोग की मंथली ई एम आई बनती है इक्कीस हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये हम लोग की मंथली ई एम आई बनती है। टोटल इंटरेस्ट कितना देना पड़ रहा है बैंक को हम लोग को दो लाख नवासी हज़ार छः सौ चौंतीस रुपये टोटल इंटरेस्ट देना पड़ रहा है। टोटल पेमेंट कितनी देनी पड़ रही है प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट रेट मिला करके वो देनी पड़ रही है बारह लाख नवासी हज़ार छः सौ चौंतीस रुपये। यहाँ से आप लोग बहुत ज़्यादा क्लियर हो रहे होंगे आपको लोग को बातें। मैं इसलिए थोड़ा स्लो बता रहा हूँ, डीप से समझा रहा हूँ, जिससे आप लोग अपना भी लोन अमाउंट आसानी से कैलकुलेट कर सकें इस ई एम आई कैलकुलेटर पर। क्योंकि भाई देखो, लोन लेने से पहले हर जगह चेक कर जरूर कर लेना चाहिए कहाँ पे हम लोग को लोन ज़्यादा मिल रहा है, कहाँ से हम लोग का इंटरेस्ट रेट ज़्यादा लग रहा है, कहाँ से एलिजिबिलिटी का फैक्टर है। तो ये सारी चीज़ें हम लोग को कवर कर लेनी चाहिए, फिर हमको then loan लेना चाहिए। यार हम लोग कुछ सोचते समझते नहीं है और लोन लेने के लिए भाग जाते हैं, फिर कहते हैं भाई हमको ये इशू आ रहा है, ये इशू आ रहा है। आप लोग वीडियो अच्छे से नहीं देखते ना, प्रॉब्लम ये बात की। तो वीडियो अच्छे से देखिए और समझिए बात को। तो टोटल पेमेंट हम लोग की जा रही है बारह लाख नवासी हज़ार छः सौ चौंतीस रुपये। तो यहाँ पे बात करते हैं, देखो इस ई एम आई कैलकुलेटर के लिए मुझे ये इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि यहाँ पे आप लोग एक जितने साल के लिए आप लोग लोन लेते हैं उतने साल का आप लोग को एक बढ़िया सा चार्ट देखने को मिल जाता है, जिसमें आप लोग को ईयरली वाइज भी बता दिया जाता है। जैसे आप लोग दो हज़ार बाईस में क्लिक करेंगे मंथली वाइज भी हर पता चल जाता है। जैसे आप लोग दो हज़ार बाईस के मई में लोन लिया तो जून में आप पता चला पता करना चाहते हैं कि इतनी मंथली ई एम आई जाएगी, जुलाई में पता लगाना चाहते हैं तो बता सकते हैं आसानी से, क्योंकि इसमें अलग अलग इंटरेस्ट बताया जाता है, अलग प्रिंसिपल अमाउंट बताया। जैसे एग्जांपल के लिए ले लेते हैं कि जैसे आपसे कोई भी बंदा रैंडम बंदा पूछ लेता है कि दो हज़ार तेईस में आप लोग की प्रिंसिपल अमाउंट कितना जाएगा, तो आप लोग बता सकते हैं कि एक हज़ार बहत्तर एक लाख बहत्तर हज़ार नब्बे रुपये मेरा प्रिंसिपल अमाउंट होगा।
और इंटरेस्ट रेट की बात करी जाए पिचासी हज़ार आठ सौ पैंतीस रुपये हम लोग का इंटरेस्ट रेट होगा। तो जो टोटल पेमेंट जाएगी हम लोग की वो दो हज़ार सत्तावन दो दो लाख सत्तावन हज़ार नौ सौ छब्बीस रुपये हम लोग की टोटल पेमेंट जाएगी दो हज़ार तेईस में। अब देख सकते हैं कि आप लोगों ने दो हज़ार तेईस में अगर इतना पेमेंट पे कर दिया होगा तो सत्ताईस परसेंट आप लोगों ने लोन पेड कर दिया होगा। ये आप लोग देख सकते हैं लोन पेड। और फिर आप लोग का बैलेंस अमाउंट बचा होगा सात लाख बयालीस हज़ार सात सौ अस्सी रुपये। तो इस ई एम आई कैलकुलेटर में हमें कुछ भी माइंडली कैलकुलेट नहीं करना पड़ता, इसलिए मुझे ज़्यादा प्रीफर लगता है इस ई एम आई कैलकुलेटर को, मैं आप लोग को ज़्यादा प्रीफर कर रहा हूँ। तो आप लोग I hope आप इस ई एम आई कैलकुलेटर को यूज करें और अपनी मंथली ई एम आई कैलकुलेट करें। तो आगे की बात करते हैं, यहाँ पे क्या क्या प्रोसेसिंग फीस लग रही है, क्या क्या इंटरेस्ट रेट लग रहा है। तो हम आ चुके हैं H D F C bank की पर्सनल लोन डिटेल्स पे। तो लोन अमाउंट ये लोग दे रहे हैं पचास हज़ार से चालीस लाख तक का। H D F C bank ten point five zero percent से रेट ऑफ इंटरेस्ट से हम लोग को लोन अमाउंट जो दे रहे हैं पचास हज़ार से लेकर के चालीस लाख तक का। बेनिफिट्स क्या हैं आप लोग को एच डी एफ सी से मिलेंगे? आप लोग को देखो दस सेकंड में और pre approval customer and मतलब कि in four hour for the applicanted, four hour other applicanted और मिनिमल डॉक्यूमेंट्स आप लोग को देने, मतलब कि बहुत कम डॉक्यूमेंट्स देने पड़ेंगे। इंश्योरेंस ऑप्शन भी आप लोग को यहाँ पे अवेलेबल है, तो जो कि बहुत ज़्यादा ठीक ठाक है इस पर्सनल लोन के लिए। आप लोग देख सकते हैं, मैं प्रीफर नहीं करूंगा कि एच डी एफ सी से आप लोग अपना लोन लें और ज़रूरी नहीं कहूँगा कि आप लोग पी एन बी से लें। चलो ये बेनिफिट की बात रही और लोन अमाउंट की बात रही। आगे बात करते हैं पी एन बी में क्या चल रहा है, दोनों को कंपैरिजन बराबर लेकर के चलते हैं हम लोग। तो पी एन बी लोन अमाउंट बीस लाख तक का आप लोग को दे रही है, जो कि गवर्नमेंट सेक्टर की बैंक है, और ये लोग टेन्योर सात साल का दे रहे हैं पब्लिक सेक्टर के लिए सात साल का, और जो पेंशनर के लिए वो उनको पाँच साल का। ये लोग प्रोसेसिंग फीस कितना काट रहे हैं, ये लोग एक परसेंट आप लोग का ऑफ the loan amount आप लोग से प्रोसेसिंग फीस काट रहे हैं, जो कि बहुत कम है। मैं तो बहुत कम मानता हूँ, एक परसेंट बहुत कम होती है। आगे बात करते हैं कि ये देखो बहुत सारे इनके पास पर्सनल लोन देखने को मिल जाएंगे, बहुत बहुत सारे टाइप्स आप टाइप्स ऑफ पर्सनल लोन आप लोग को इस पी एन बी बैंक में भी देखने को मिलेंगे। तो I hope आप लोग के पास कोई भी आपके आसपास कोई भी ब्रांच हो ना पी एन बी बैंक की, तो वहाँ से जाकर के और भी ज़्यादा आप क्लियर कर सकते हो पर्सनल लोन के बारे में। ये लोग अपनी साइड में मोटा मोटा आइडिया लिखे रहते हैं, मैं नहीं प्रेफर करूँगा कि आप लोग इनकी साइड से लेकर के आप लोग ऑनलाइन अप्लाई करें। एक बार अगर हो आप लोग के आसपास कोई भी ब्रांच तो आप लोग चेक कर सकते हैं। और उसी तरीके H D F C bank में भी अगर आप लोग के पास आसपास कोई भी बैंक हो तो आप लोग चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने फीस एंड चार्जेस के बारे में तो आप लोग को मैं इसकी प्रोसेसिंग फीस बता दे रहा हूँ। तो ये लोग मैक्सिमम फीस आप मैक्सिमम आप लोग को ढाई परसेंट देनी पड़ेगी और मतलब पच्चीस हज़ार रुपये आप लोग को यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस लग रही है। ये लोग बहुत ज़्यादा प्रोसेसिंग फीस ले रहे हैं, उनकी दस हज़ार लग रही है, इनकी पच्चीस हज़ार लग रही है। तो आप लोग समझ सकते हैं, आप लोग जिसका भाई चाहे उसका आप लोग ले सकते हैं। यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्या है H D F C bank की, वो मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ। आप लोग इक्कीस साल से मिनिमम आप लोग की एज इक्कीस होनी चाहिए, मैक्सिमम आप लोग की साठ साल होनी चाहिए, तब आप लोग लोन ले सकते हैं। और मंथली इनकम आप लोग की पच्चीस हज़ार होनी चाहिए कम से कम। और you should be over Over work experience at least two years, मतलब कि कोई भी एक्सपीरियंस होना चाहिए तो दो दो साल का एक्सपीरियंस तो होना ही चाहिए आप लोग के पास, कोई भी काम का एक्सपीरियंस जो दो साल तक का होना चाहिए। You should have been employed at their present organisation of the minimum of the one years. अगर आप अदर ऑर्गेनाइजेशन पे काम कर रहे हो ना तो आप लोग के पास भी एक साल का दो साल का भाई एक्सपीरियंस हो तभी आप लोग लोन लेने के लिए जाइए, क्योंकि उनके देखो हर एक बंदे से होता है कि भाई कितना कमाते हो, कितना आए, कहाँ से पैसा आएगा, मेरा लोन को पेड कहाँ से करोगे, तभी आप लोग के प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी पे ही आप लोग को लोन मिलेगा। ऐसे कोई लोन नहीं दे देते यार, कोई बैंक वाला आप लोग को ऐसे फालतू फालतू में लोन नहीं देगा। यहाँ पे बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट के लिए आप लोग को तो सिंपल डॉक्यूमेंट्स होते हैं सबके, सब बैंक वही डॉक्यूमेंट्स मांगते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। प्रूफ प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के लिए देखो आधार कार्ड दे सकते हैं और प्रूफ ऑफ एड्रेस के लिए भी आधार कार्ड, आधार कार्ड होगा दोनों काम हो गए। और अदर डॉक्यूमेंट्स में आप लोग को फॉर्म सिक्सटीन देना पड़ेगा, लेटेस्ट सैलरी स्लिप देना पड़ेगा, बैंक स्टेटमेंट पेपर देना पड़ेगा और पासपोर्ट साइज फोटो लगेगी, दो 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 या तीन तो आप लोग लेकर चले जाना, दो लगती मैक्सिमम। तो ये रहा P N B H D F C के बारे में। अब बात करते हैं PNB के बारे में, थोड़ी ज़्यादा जानकारी ले लेते हैं। तो PNB के बारे में हम लोग देख सकते हैं, ये लोग types of more types of personal loan आप लोग को देखने को देखते हैं, तो ये आप लोग देख सकते हैं। तो ये हम लोग फीस एंड चार्जेस वाले सेक्शन पे चलते हैं, तो ये आप लोग देख सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है यार इतना ज़्यादा, हम लोग को पर्सनली लोन चाहिए। तो personal loan की जो स्कीम देखो, ये लोग प्रोसेसिंग फीस आप लोग को एक परसेंट ले रहे हैं और फॉर डिफेंस पर्सनल नील रहेगी, जो डिफेंस पर्सनल होती है जो भी हो इनका चार्जेस है वो इनकी नील है। डॉक्यूमेंट्स चार्जेस की बात करें जाए तो ये लोग दो लाख आप लोग से दो लाख अप टू दो लाख में आप लोग को दो सौ सत्तर रुपये देने पड़ेंगे और अगर दो लाख से ज़्यादा लेते हैं तो चार सौ पैंतालीस रुपये देने पड़ेंगे। और फॉर डिफेंस, जो अगर डिफेंस विफेंस में काम करते हो तो उसके लिए भाई नील है। और प्री पेमेंट चार्जेस आपके नील रहेंगे, तो अधिकतर इन्होंने चार्जेस नील रख करके रखे हुए हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो पर्सनल लोन टू डॉक्टर के लिए भी ये लोग नील है और भाई अधिकतर पर्सनल लोन और पेंशनर के लिए भी ये लोग नील करे हुए हैं। तो टाइप्स ऑफ पर्सनल लोन ये लोग बहुत सारे आप लोग देख सकते हैं, टाइप्स ऑफ पर्सनल लोन है। एलिजिबिलिटी की बात करी जाए इनकी क्या एलिजिबिलिटी है, तो एलिजिबिलिटी फॉर पब्लिक सेक्टर के लिए आप लोग देख सकते हैं दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। कोई भी अगर अदर जॉब्स पे आप लोग काम कर रहे हैं दो साल का एक्सपीरियंस ये लोग भी मांग रहे हैं, और तीन साल का तो मैक्सिमम होना चाहिए लोन टेन्योर आप लोग काम करते करते आप लोग के पास। तो अगर आप एल आई सी एजेंट हो तो who are less than sixty years of age होनी चाहिए आप लोगों की। Have agency for the five years within with stable and regular income and ऐसा एस एफ और A C without with P N B, मतलब कि आप लोग की जो इनकम आ रही हो तो इनके जो अकाउंट PNB अकाउंट में है ना उन पे आ रही हो, और आप लोग के पास पाँच साल से स्टेबल होना चाहिए इनका बिजनेस। ये पब्लिक सेक्टर के लिए एलिजिबिलिटी और डॉक्टर के लिए भी अलग है एलिजिबिलिटी। तो आप लोग इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं ज़्यादा नहीं बता सकता कुछ भी यार। देखो पब्लिक सेक्टर के लिए मैं इंपॉर्टेंट था, वो पब्लिक सेक्टर की लेडी थी, तो उनके लिए अगर आप डॉक्टर सेक्टर के लिए कहते हैं, पेंशनर सेक्टर के लिए कहते हैं, तो मुझे आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं अलग से एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी होती जा रही है। तो I hope आप लोगों को वीडियो समझ में आई होगी और इस ई एम आई calculator की लिंक मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी है, तो जाकर के चेकआउट जरूर करिएगा। तो I hope आप लोग को वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना। मैंने बहन, जो बहन जी कहो दीदी कहो, मैंने इनका आंसर कंप्लीट कर दिया। तो I hope आप लोग को वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और एक हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट जल्दी से करवा दीजिए। तो मिलते हैं एक और न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय। मुँह दर्द होने लगा।